हेलो वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden Bizz की इस खास वीडियो में। जी हाँ, सोने और चांदी की कीमतों को लेकर यहाँ पर बड़ी खबर है और इसी के साथ में आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने सोने और चांदी को लेकर बड़ी खबर दे दी है। और इसी के साथ में अगर आप भी धोखाधड़ी से बचना चाहते हो तो आपको बता दें कि गूगल ने उनतीस खतरनाक एप्लीकेशन को बैन कर दिया है। और इसी के साथ में अगर आपके भी स्मार्टफोन में यह उनतीस एप्लीकेशन मौजूद है तो तुरंत ही कर दे अनइंस्टॉल, नहीं तो बैंक का सारा पैसा खाली हो जाएगा, है ना। तो ऐसी कई सारी बड़ी खबर है, तो चलिए शुरू करते हो, जानते हैं आज की पांच बड़ी खबरों के बारे में। लेकिन इससे पहले आप सभी से प्यारा सा छोटा सा निवेदन है कि अभी तक आपने Golden Bizz को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को तुरंत ही दबा दे, क्योंकि दोस्तों यही हमारी पूरी टीम की मेहनत का फल होता है। चलिए तो बड़ी खबर है कि चीन पर अमेरिका की डिजिटल स्ट्राइक, ट्रंप बोले 24 घंटे में बैन करेंगे टिकटॉक। जी हां, भारत के एक्शन के बाद अब अमेरिका भी भारत की राह पर चलने लगा है। हाल ही में भारत ने चीन की कई सारी दिग्गज एप्लीकेशन को बैन कर दिया और ऐसे में अब अमेरिका भी 24 घंटे के अंदर चीनी एप्लीकेशन टिकटॉक को बैन करने वाली है। अमेरिका के राष्ट्रपति यानी कि डोनाल्ड ट्रंप ने चेतावनी दी है कि 24 घंटे के अंदर अमेरिकी प्रशासन चीनी एप्लीकेशन को बैन करने जा रही है। वहीं आपको बता दें कि चीनी एप्लीकेशन टिकटॉक को अब तक 6 अरब से ज्यादा तक का नुकसान हो चुका है। आपको बता दें कि चीनी एप्लीकेशन टिकटॉक चीन के बाद भारत सबसे बड़ा बाजार है। भारतीय बाजार से धकेलने के बाद अब अमेरिकी बाजार भी चीन के हाथ से निकलता जा रहा है। आपको बता दें कि भारत ने कई बड़ी कार्रवाई चीनी एप्लीकेशन पर कर दी है। चीनी कलर टीवी को भी प्रतिबंध लगा दिया है। चलिए तो बड़ी खबर है कि हेलमेट पहनने के बाद भी कट सकता है चालान, सरकार बदलने जा रही ये नियम, जानिए कैसे। जी हाँ, अगर आप हेलमेट पहनकर भी दो पहिया वाहन चलाते हो तो भी आपका चालान कट सकता है। सुनने में थोड़ा अजीब है, लेकिन सरकार इस नियम को लागू करने जा रही है। दरअसल एक मार्च से यह नियम लागू हो जाएगा, जिसके मुताबिक अगर आप लोकल हेलमेट पहनकर दोपहिया वाहन चलाते हो, यानी कि बिना बी I S mark वाला हेलमेट पहनकर दोपहिया वाहन चलाते हो तो आपको चालान भरना पड़ सकता है। सरकारी नोटिफिकेशन में बताया गया कि इन हेलमेट के उत्पादन और बिक्री के लिए भी नया नियम लागू किया जा रहा है। साथ ही में लोकल हेलमेट की मैन्युफैक्चरिंग पर जुर्माना और जेल की सजा का भी प्रावधान है। एक मार्च 2021 से इन नियमों को देश भर में लागू कर दिया जाएगा। यानी कि सीधी सी बात है कि अगर आप हेलमेट खरीदने जा रहे हो तो बी I S मानक वाले हेलमेट को ही खरीदे। चलिए तो अगली बड़ी खबर है कि गूगल ने प्ले स्टोर से हटाए उनतीस खतरनाक एप्लीकेशन, अपने फोन से तुरंत करे अनइंस्टॉल। जी हाँ, सोशल मीडिया पर शेयर करने के लिए अक्सर फोटो को एडिट करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पर कोई न कोई एप्लीकेशन हम डाउनलोड करते रहते हैं, लेकिन अब गूगल ने फोटो एडिटिंग की कुछ एप्लीकेशन को बैन कर दिया है। गूगल का कहना है कि एप्लीकेशन यूजर के लिए बहुत ही खतरनाक है। ऐसे में अगर आपके स्मार्टफोन में भी यह एप्लीकेशन मौजूद है जिनकी लिस्ट हम आपको बताने वाले हैं तो उन्हें तुरंत ही अनइंस्टॉल कर दे। और इतने नहीं बल्कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाए, क्योंकि एप्लीकेशन कई सारे बड़े फ्रॉड कर सकती है। सच्चे हिंदुस्तानी दूसरों की मदद करना जानते हैं। शेयर करें ताकि ये जानकारी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके और कई लोगों को धोखाधड़ी से बचा सके। चलिए तो अगली खबर है कि महंगा होने से फीकी पड़ी गोल्ड की चमक, डिमांड में सत्तर फीसदी की भारी गिरावट। जी हाँ, सोने और चांदी की कीमतों ने कई बड़े रिकॉर्ड तोड़ दिए। आपको बता दें कि तीन महीने के अंदर ही चांदी की कीमतों में पच्चीस हजार रुपए तक की बड़ी तेजी देखने को मिली। हालांकि ऐसे में बड़ी खबर है कि अब सोने और चांदी की डिमांड सत्तर फीसदी कम हो चुकी है। जी हाँ, सोने और चांदी में सत्तर फीसदी की डिमांड गिर चुकी है। ऐसे में कमोडिटी बाजार के कारोबारियों का यह भी कहना है कि इससे सोने की कीमतों में तेजी थम सकती है और इतना ही नहीं बल्कि कीमतों में गिरावट देखी जा सकती है। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेजी जारी रहने की उम्मीद है। वही कीमतों की बात करें तो चांदी का भाव पैंसठ हजार रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर पहुंच चुका है। वही सोने का भाव बावन हजार दो सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम के स्तर पर पहुंच चुका है। पिछले कई दिनों से दोनों कीमती धातुओं में भारी तेजी देखी जा रही है। ऐसे में अगर आप भी चाहते हो कि सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट आनी चाहिए तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। रोजाना काम की बड़ी खबरें और सोने और चांदी की कीमतों को जानने के लिए Golden Bizz से जुड़े रहे।